हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम जगदीप है और इस वीडियो सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस की, यानी कि इनडिफरेंस कर्व एनालिसिस की। पिछले वीडियो में हमने budget line के शिफ्ट्स के बारे में पढ़ाई की थी। इस वीडियो में हम जानेंगे कि budget line की स्लोप क्या होती है। ठीक है बच्चों, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो सीरीज़ ख़त्म होने वाली है और जैसे ही ये ख़त्म होंगी मैं इस पूरी सीरीज़ से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उनके नोट्स रिलीज़ करूँगी और क्विजेज रिलीज़ करूँगी। कहाँ करूँगी? मेरे Facebook पेज पे। ठीक, तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे फेसबुक को फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिएगा। अगर आप बड़े वीडियोस से पढ़ने में दिलचस्पी नहीं रखते हैं तो आप मेरा INSTAGRAM चैनल भी फॉलो कर सकते हैं, जहां आप रील्स के थ्रू शॉर्ट कंटेंट से भी पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो बढ़ते हैं लेक्चर में। जैसा कि मैंने आपसे पहले बताया, हम बात कर रहे हैं slope of budget line की। तो एक आम सी बात है, स्लोप हम कैसे फाइंड आउट करते हैं? Changes in the variables on the y axis upon changes in the variables of x axis, यानी कि delta y over delta x. ये जो ट्रायंगल y बना है, ट्रायंगल जो है इसे हम बोलते हैं चेंज या डेल्टा। ठीक है, सो ये जो है हमारा स्लोप है। अब जब हम स्लोप की बात करते हैं budget line में, पहले हम ये रिवाइज करते हैं कि budget line क्या थी। Budget line एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है उन सारे बंडल्स की जो कंज्यूमर अपनी पूरी इनकम स्पेंड करके खरीद रहा है, है ना। जैसे कि ये मैंने सारे पॉइंटर्स बना दिए, बंडल ए बी सी। तो ये जो बंडल्स मैंने अभी budget line पे बनाए थे, इनमें कंज्यूमर अपनी सारी इनकम स्पेंड कर रहा है, है ना। अगर वो बंडल ए ले रहा है तो भी उसकी पूरी इनकम स्पेंड हो रही है, अगर वो बंडल बी ले रहा है तो भी उसकी पूरी इनकम स्पेंड हो रही है, और अगर वो बंडल सी लेता है तो भी उसकी पूरी इनकम स्पेंड होती है, है ना। एक बार मैं यहाँ budget line बना ही देती हूँ सो that आपके लिए रेफरेंस करना थोड़ा सा आसान हो जाए, है ना। तो ये हमारी बन गई budget line. अब मैं पूरे डिटेल्स में यहाँ नहीं लिखूंगी, आप समझ जाइएगा कि यहाँ चॉकलेट्स और पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं। और जैसा कि मैंने पहले बताया था, ये ए, बी और सी। ठीक है, तो ए में मान लो कंज्यूमर कुछ इतनी चॉकलेट्स कंज्यूम कर रहा है और करीब करीब इतने से पिज़्ज़ा स्लाइसेस कंज्यूम कर रहा है, है ना। अब अगर कंज्यूमर कॉम्बिनेशन ए के बजाय कॉम्बिनेशन बी यानी कि बंडल बी सिलेक्ट करना चाहता है तो वो इतना ही सारा कुछ दोबारा से कंज्यूम नहीं कर सकता, यानी कि इतने चॉकलेट्स और इतने पिज़्ज़ा स्लाइसेस पे वो बंडल बी में नहीं जा सकता। बंडल बी खरीदने के लिए उसे कुछ चॉकलेट्स की सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी, है ना, क्योंकि बंडल बी तो यहाँ पे है। तो ये जो है इतने चॉकलेट्स अब इस कंज्यूमर को मिल सकती हैं और पिज़्ज़ा स्लाइसेस की उसकी जो कंजम्पशन है वो बंडल बी में बढ़ गई है, है ना, दिख रही है, एविडेंटली दिख रही है। तो Budget line का जो स्लोप है वो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? Change in consumers spending on commodity Y over change in consumers spending on commodity X. हमारे केस में ये चॉकलेट्स और पिज़्ज़ा स्लाइसेस हैं, तो slope of budget line कैसे हम कैलकुलेट करेंगे? Units of chocolates that a consumer is willing to sacrifice, which is इतना, और यूनिट्स ऑफ पिज़्ज़ा स्लाइसेस जो कंज्यूमर गेन करना चाहता है, जो कि ये है। ठीक, तो इसको हम कैसे लिखेंगे? डेल्टा सी जो कि ये कैटेगरी है इतनी, और डेल्टा पी एस जो कि ये है। ठीक, अब यहाँ पे इस डायग्राम में डेल्टा सी किधर है, कैसे मार्क करेंगे, कैसे पता चलेगा? ये जो सेगमेंट है, ये वाली ग्रीन में जो मैंने अभी मार्क की है, ये डेल्टा सी है, और ये जो सेगमेंट है अगेन मैंने ग्रीन में जो मार्क की है, ये है डेल्टा पी एस। ठीक है, अब इसी को एक बार न्यूमेरिकली भी देख लेते हैं। अब कंज्यूमर के पास चॉकलेट्स भी हैं, पिज़्ज़ा स्लाइसेस भी हैं, और उसे कॉम्बिनेशन ए से कॉम्बिनेशन बी में जाना है। ठीक है, अब वो अगर बंडल बी लेना चाह रहा है तो वो पांच चॉकलेट्स कंज्यूम नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि पांच चॉकलेट्स अगर कंज्यूम करता है तो चार डॉलर्स के हिसाब से उसकी बीस डॉलर की इनकम तो यहीं खर्च हो गई, पर उसके पास तो बीस ही डॉलर हैं और उसमें अब उसको पिज़्ज़ा स्लाइसेस भी चाहिए, यानी कि उसको चॉकलेट्स की कंजम्पशन कम करनी पड़ेगी ताकि वो पिज़्ज़ा स्लाइसेस की कंजम्पशन बढ़ा सके। अब अगर कॉम्बिनेशन बी के हिसाब से अगर उसे दो पिज़्ज़ा स्लाइसेस चाहिए तो उसे चार डॉलर्स की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि पॉसिबल हो सकता है अगर वो एक चॉकलेट गिव अप कर दे, है ना। एक चॉकलेट गिव अप करने से चार डॉलर्स बचते हैं और उन्हीं चार डॉलर्स से कंज्यूमर दो पिज़्ज़ा स्लाइसेस खरीदने में सक्षम हो जाएगा, उसके लिए वो पॉसिबल हो जाएंगी। इसीलिए हम slope of the budget line को प्राइस रेशो भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं प्राइस रेशो? क्योंकि कंज्यूमर को लगभग उतने ही पैसे की कंजम्पशन कम करनी पड़ेगी जितने की वो दूसरी कमोडिटी में बढ़ाना चाह रहा है। ठीक है, सो यहाँ पर एक चॉकलेट अगर वो गिव अप करता है तब जाकर के वो दो पिज़्ज़ा स्लाइसेस कंज्यूम कर पाएगा। एक चॉकलेट चार डॉलर की है और दो पिज़्ज़ा स्लाइसेस भी उसे चार डॉलर्स में ही मिलेंगे। ठीक है, तो हमें ये याद रखना है कि slope of the budget line को हम ऑल्टरनेटिवली प्राइस रेशो भी कहते हैं। Slope of the budget line को प्राइस रेशो कैसे प्रूव किया जा सकता है, इसकी एल्जेब्रिक सॉल्यूशन आपको INSTAGRAM के रील्स में मिल जाएगी। ठीक है, तो बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye now, take care.